हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपको ये जो रेडीमेड naira style में जो kurti आती हैं इसकी Alteration करने का तरीका सिखाऊंगा कि आप इसको कैसे अल्टर कर सकते हैं, क्योंकि बाज़ार में मार्केट में सबसे ज़्यादा ये kurti आ रही है और इसको अल्टर करने में काफ़ी ज़्यादा लोगों को परेशानी आती है। तो ये फुल वीडियो होगी इसकी Alteration के ऊपर, तो आप इस वीडियो को एंड तक जरूर देखना। अब वीडियो शुरू करने से पहले जैसा कि आपको मालूम है आपके तीन सवालों के हम जवाब देते हैं, तो आप लोग वीडियो के नीचे अपने सवाल जरूर पूछा करो, हो सकता है हम आपके सवालों के जवाब भी नेक्स्ट वीडियो में दें। तो ये पिछली वीडियो के जो है सवाल हैं, तो मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहला जो सवाल पूछा वो है तन्वी बसल ने, और नाम पढ़ने में गलती हो तो माफ़ करना। ये लिखती हैं, हेलो सर प्लीज़ सैनिल का सूट जो कि तीन मीटर होता है उसमें शर्ट विद पैंट प्लाजो की कटिंग बताएं प्लीज़, पना साठ इंच का। तो देखिए तन्वी जी, बताना चाहूँगा इसमें जो सैनिल का जो कपड़ा आता है उसमें ज़्यादातर पना साठ इंच का ही होता है, लेकिन आपने बोला कि तीन मीटर में पैंट या प्लाजो और कमीज़ तो चाहिए ही, तो इसके ऊपर डिपेंड करता है कि मेजरमेंट क्या है। ठीक है, मेजरमेंट के ऊपर इसमें तीन मीटर में निकल सकता है, लेकिन अगर बहुत ज़्यादा हैवी है तो तीन मीटर में नहीं बन पाएगा। तो ये सारी चीज़ें मेजरमेंट के ऊपर आती हैं। तो मैं चेक करने के बाद इसके ऊपर एक वीडियो लेके आऊँगा, और इससे पहले मैं एक वीडियो अपलोड भी कर चुका हूँ जो मैंने अपनी वाइफ का रेड कलर का अपने अमीना बुटीक चैनल पे बनाया था। उसमें मैंने प्लाजो और कमीज़ निकाल के दिखाई थी, जिसमें हमारा कपड़ा यूज़ तीन मीटर हुआ था। आप उस वीडियो को भी जाके देख सकते हो अमीना बुटीक पर। सेकंड कमेंट्स है जैनब जाफरी का, भाई टच टिच बटन की जगह जिप लगा सकते हैं, अगर लगा सकते हैं तो आप लगाना सिखाएं ना प्लीज़। ये जो बाजू मैंने बताई थी चूड़ीदार बाजू, इस जगह पर मैंने टिच बटन लगाए थे। इन्होंने कहा था क्या टिच बटन की जगह जिप लगा सकते हैं, बिल्कुल लगा सकते हैं। अगर आप जिप लगा रहे हो तो यहाँ बिल्कुल फिक्स रखना और इस साइड में आप जिप लगा लें। और मैं किसी ना किसी वीडियो में इसके ऊपर ज़रूर कोई वीडियो मतलब किसी वीडियो में इसके ऊपर लेके आऊँगा और इसे डिटेल में बताऊंगा कि आप बाजू में जिप कैसे लगा सकते हैं। वैसे आप इसमें हुक लगाएं तो ज़्यादा बढ़िया है, जिप वगैरह मैंने अभी तक देखी नहीं। लास्ट कमेंट है कोमल के, वेरी नाइस भाई, बा, भाई बाजू की फ्रंट साइड मतलब कि बाजू के कंधे में फ्रंट साइड काटनी डालनी है क्या? इनका कहने का मतलब है जब हम फ्रंट कटिंग करते हैं ना बाजू में स्लीव में, क्या इसको कटिंग करना है? बिल्कुल, ये मैंने चूड़ीदार बाजू में बताया था कि मैं आपको एक बाजू बनाने का तरीका सिखा रहा हूँ, आप बिल्कुल सेम बनाना, लेकिन उसमें मैंने काट नहीं डाली थी। आप हमेशा बाजू में फ्रंट कटिंग जरूर करना, अगर नहीं करोगे तो ये साइड आपकी झोल मारेगी। तो दोस्तों ये तो थे आपके तीन सवाल। तो आप जो है इस तरीके से सवाल पूछेंगे तो हम आपके जवाब देंगे। अब मैं आपको बताना चाहूँगा कि अगर आप हमारी लेटेस्ट अपडेट चाहते हैं, जैसे कि मैं कब लाइव आता हूँ या कौन सी वीडियो मेरी आ रही है कि यूट्यूब आपको नोटिफिकेशन नहीं देता, तो दोस्तों मैं इसमें व्हाट्सअप का आपको एक पिन कमेंट करके दूंगा, उस पर क्लिक करके आप ग्रुप ज्वाइन कर लेना। उसमें किसी का भी नंबर शो नहीं होगा और डिस्क्रिप्शन में भी इसका लिंक मिल जाएगा। ये ग्रुप में आपको न्यू न्यू अपडेट मिलती रहेंगी, जिससे कि आप हमारी वीडियो से टच में रहें। तो चलिए दोस्तों वीडियो को आप शुरू करते हैं और आपको ये Alteration करने का तरीका बताते हैं। तो देखिए दोस्तों, सबसे पहले आपको मैं नाप दिखा देता हूँ। आपको पहले नाप चेक करना है Alteration करने से पहले।
चेस्ट है साढ़े सत्रह, ये कमीज़ का नाप है, पुरानी कमीज़ का, तो तैयार नाप है ये। कमर साढ़े चौदह, ठीक है, इसमें कमर का नाप होगा, हिप का नाप नहीं होगा। उसके बाद स्लीव यानी बाजू बीस इंच की लंबाई, नौ इंच की गोलाई, तीरा चौदह इंच। अब यहाँ पे हमने बाजू को खोला था, ठीक है, इस साइड से बाजू अटैच थी, खोला था, तो बाजू जैसे ये आपके रिंकल आ रहे हैं ना, ये वो नहीं है जो चुन्नट होती है, ये रिंकल बने हुए हैं। तो ऐसी रिंकल में बाजू सिर्फ चार इंच तक की थी, उन्हें चाहिए थी बीस इंच की, तो उन्होंने इसके साथ जो चुन्नी आई थी ना, ये चुन्नी दे दी, कह रहे थे आप इसकी जो बाजू लगा देना, तो मैं आपको बताऊंगा इसकी बाजू कैसे लग सकती है, इसको हम अलग रख देते हैं। अब बात करते हैं दोस्तों इसके कमीज़ के ऊपर। तो इसमें हम देखेंगे अंदर की साइड में यहाँ पैड लगे हैं जो कि बिल्कुल बेकार है। इस पैड को हमें निकाल के फेंकेंगे, कैसे निकालेंगे वो भी आपको हम बताएंगे, ठीक है। अब दोस्तों बात आती है इसकी चेस्ट के ऊपर, तो हम इसको पहले ऐसे सीधा कर लेते हैं। अब दोस्तों यहाँ पर एक अंदाज़ा हो जाता है, जब आप काम करते हैं तो एक अंदाज़ा हो जाता है कि इस साइज में साढ़े सत्रह में कम से कम चौदह इंच का तो मुड्ढा होगा, ठीक है। तो हम इसको नाप लेते हैं कि यहाँ तक मुड्ढा होगा। अब हम इसकी जो चेस्ट नापते हैं दोस्तों, इसकी चेस्ट कितनी है, ये है साढ़े बीस, हमें चाहिए साढ़े सत्रह। अब हम साढ़े सत्रह में कम से कम एक जगह से डेढ़ इंच दबाएंगे। अब दोस्तों हम जब डेढ़ इंच यहाँ पे दबाएंगे तो ये मुड्ढा कहीं ना कहीं छोटा हो जाएगा, ठीक है। और उसके बाद दोस्तों ये तीरा आपको पूरा चाहिए चौदह इंच के आसपास, तो इसको ऐसे रख दो। अब हम इसको नापते हैं तो दोस्तों तीरा भी पूरा चौदह इंच के आसपास आ रहा है, ठीक है। तो हम यहाँ क्या करेंगे, इस पट्टी को पूरा खोलेंगे, इसकी साइड को पूरा खोलेंगे, ठीक है। और इसमें इस लंबाई को भी कम करना है। तो किसी किसी में लंबाई कम हो जाती है, अगर यहाँ पे कोई मतलब अगर कढ़ाई वगैरह नहीं है, जैसे इसमें नहीं है, तो लंबाई कम हो जाएगी, क्योंकि नीचे से हम लंबाई कम नहीं करेंगे। डायरेक्ट इसे खोलना पड़ेगा हमें। अब क्यों खोलना पड़ेगा उसका रीज़न भी आप समझ लीजिए, ध्यान से देखना। ये साइड में दोस्तों कमर का नाप आएगा जो कि है साढ़े चौदह, ध्यान से देखो साढ़े चौदह। हम इसको नापते हैं दोस्तों, ये कितना आ रहा है, ये आ रहा है उन्नीस। अब दोस्तों साढ़े चौदह, ये तकरीबन कितना फ़र्क पड़ गया, साढ़े चार इंच का। एक तरफ से साढ़े चार का हाफ कर लेंगे, सवा दो हो गया दोस्तों। एक तरफ से इतना दबेगा तो ये वाली साइड हमें चुन्नट डालनी पड़ेगी, सेट करना पड़ेगा, इसलिए हमें इसको ओपन करना है। अब इसको हम सब कुछ Alteration करने के लिए क्या करना है, तो सबसे पहले जो जो चीज़ें आपको मैं बता रहा हूँ उसको ध्यान से देखो, उस चीज़ को आपको खोलना पड़ेगा। देखिए यहाँ की सिलाई तो खुली हुई है, आपको इस साइड में ये सिलाई को खोल लेना है, यहाँ तक लगी है सिर्फ, ठीक है। इस सिलाई को पूरा खोल लेना है। देखो मैं आपको दिखा देता हूँ खोल के, कच्ची सिलाई लगी है तो मैंने जान लगाया, आप मत लगाना ऐसे। ये डोरी है, इसको हम अलग रख लेते हैं, कमर लगाते हुए जोड़ लेंगे। देखो ये खुल गया, ठीक है। इसे खोलने के बाद दोस्तों ये वाली साइड भी आप खोल ही देते हैं, दो मिनट लगने हैं इसमें। ये तरीका होता है दोस्तों खोलने का, आप ना कमीज़ मत फाड़ देना, इस चीज़ का ध्यान रखें। अब दोस्तों ये खोल दिया। अब इसके बाद ना ये जो लंबाई में देखो कच्ची लगी ना एक सिलाई से, इसको खोल लेना है फ्रंट और बैक पल्ले दोनों को। उसके बाद दोस्तों ये वाली जो साइड है, यहाँ पे ऐसे हाथ डाल करना, ये जो पैड है इसको खोल के यहाँ पे दोस्तों इसको निकाल लेना है। उसके बाद ये जो आपके शोल्डर में जो पट्टी लगी है ना फिनिशिंग से, इसको भी हमें खोलना है। फिर मैं आपको बताऊंगा कि इसकी Alteration कैसे करेंगे आप।
तो देखिए दोस्तों, मैंने यहाँ पर इसको पूरा अच्छी तरीके से ओपन कर दिया है। यहाँ से जो पट्टी वगैरह थी सब खोल दी है और मैंने इसे प्रेस भी लगा दिया। मैं आपको यहाँ से इस तरीके से भी दिखा देता हूँ। तो आप देख सकते हैं दोस्तों, मैंने इस तरीके से कर दिया। अब यहाँ पे जो हमें करने हैं, दो काम करने हैं, ठीक है। तो सबसे पहला जो काम होगा वो हमें इसको इस तरीके से पकड़ना है कंधी के बराबर से, और इसको एक बराबर पहले सेट करके रख लेंगे। देखिए, जिससे कि चारों पल्ले एक बराबर ही आ जाएँ, क्योंकि इसके अंदर ये फ्रंट वगैरह छाँटते नहीं है। कोई कोई रेडीमेड में छाँट देते हैं, ज़्यादातर में नहीं छाँटते, क्योंकि इनको तो सिर्फ बना के सेल करना होता है, ठीक है। तो ये लोग ज़्यादा इस पर ध्यान नहीं देते हैं और हमें ये सारी चीज़ें देखनी होती हैं, इसलिए आप इसको ध्यान से देखें, क्योंकि कभी-कभी ऐसा होता है इस टाइम फैशन में ज़्यादा चल रहा है nayra, और देखो जब मैं आपको तसल्ली से कोई चीज़ बता रहा हूँ तो इसकी वीडियो भी बड़ी हो सकती है। तो वीडियो बड़ी होगी तो उससे मत घबराना, आपको सीखने के लिए अच्छा बड़ी वीडियो में ही मिल सकता है, शॉर्ट वीडियो में आपको दिक्कत आएगी। तो यहाँ पे देखिए हमने इसको सही से रख लिया। अब एक बार मैं दोबारा चेक कर लेता हूँ, सब कुछ एक बराबर आना चाहिए। ये देखिए यहाँ पर हर एक चीज़ एक बराबर है, ठीक है। इसको हम ऐसे रख लेते हैं। अब दोस्तों यहाँ रखने के बाद इसका जो सेंटर है, हमें एक सेंटर बनाना होगा। तो मैं यहाँ पर इंची टेप की मदद से ऐसे रखता हूँ, 22 है तो इसका आधा 11, और यहाँ पे एक सीधा स्केल की मदद से निशान लगा लेता हूँ, क्योंकि ये चीज़ हमें करनी होगी, इस चीज़ का ध्यान रखें। सेंटर बनाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अब ये सेंटर बन गया। अब दोस्तों वैसे तो इसका जो कमर का नाप है वो आपका 15 इंच के आसपास आएगा और इसकी चोली थोड़ी 16 इंच पे आएगी, ठीक है। तो हम 16 इंच पे ही कमर का नाप रखेंगे। अब यहाँ पे ध्यान से देखो, इसकी जो चेस्ट है वो है 17.5। इसके अंदर यहाँ पे हमारे कंधी जुड़ी हुई है, लेकिन हमें यहाँ पे जो आर्म होल लेंथ रखना है वो तकरीबन रखना है दोस्तों यहाँ पे हमें 7 इंच, ठीक है। आधा इंच कंधी में दबा हुआ है, नहीं तो हम 7.5 पे रखते हैं। तो यहाँ भी हम 7 इंच रखेंगे इस तरीके से, और इसको हम सीधा निशान उठा लेंगे। ये देख रहे हो आप, इसमें आर्म होल आपका थोड़ा बढ़ के आएगा, अगर छोटा रहेगा तो जो प्रॉब्लम आनी थी वो आपको मैं दिखाई चुका था। इसको आप इस तरीके से कर लेंगे। अब इस साइड से आपको जो है निशान लगाना है। तो सबसे पहले निशान 17.5 का हाफ कितना हो गया, 8.75। एक निशान दोस्तों यहाँ पर आएगा हमारा, और यहाँ पे 17.5, ये निशान हो गया। दूसरा कमर का निशान जो कि आपका 14.5, 7.25 का 7.25 इधर रखेंगे, 14.5 का हाफ और 14.5 का निशान ये आ गया। अब दोस्तों ये निशान को ऊपर वाले निशानों से हम मिलाएंगे इस तरीके से। ये देखें जैसे मैं मिला रहा हूँ सेम आपको ऐसे मिला लेना है। उसके बाद जितना आप मार्जिन देना चाहते हैं, तो मैं इसमें थोड़ा सा मार्जिन दूंगा, 1.5 इंच के आसपास, ज़्यादा मार्जिन नहीं देना, ठीक है। और एक बार मार्जिन को चेक भी कर लो क्या हमारा मार्जिन बिल्कुल बराबर है, ठीक है। 1.5 इंच एक सूत, यहाँ 1.5 इंच से थोड़ा ज़्यादा हो रहा है। अब पहले तो दोस्तों इसको हम कर लेते हैं यहाँ पे कटिंग, और इसमें ना थोड़े से शीशे वगैरह हैं तो मैं हिसाब से कैंची चला रहा हूँ। ये हिस्सा कटिंग हो गया।
और ये हिस्सा कटिंग हो गया। अभी देखो ये ऐसे ही रखा है, ठीक है। अब हमें लगाने अपने यहाँ पे अपने जो फ्रंट का निशान वगैरह है इसको हम लगाएंगे, फिर इसकी कटिंग करेंगे। अब देखिए दोस्तों इसे हम जब कटिंग करेंगे, अब इस साइड में हम पहले गले की ब्रॉड को नापेंगे। ये हमारा सात है तो ये देखिए साढ़े तीन पे मैंने एक निशान लगा दिया। अब इस साइड से हम अपने तीरे को नापेंगे। हमारा तीरा कस्टमर का था चौदह इंच बॉडी मेजरमेंट से, चौदह का आधा हो गया दोस्तों सात, ठीक है। आपको सात इंच में यहाँ पे निशान लगाना है, ध्यान से देखना। और नीचे की साइड में दोस्तों इस साइड से हमें लेना है पौने सात, ठीक है। यहाँ पे हम पौने सात पे निशान लगा देंगे। सेम निशान दोस्तों आपको यहाँ भी लगाना है पौने सात, और इस साइड से लेना है हमें सात। और ये निशान लगाने के बाद अब दोस्तों आपको कंधी भी नापनी है एक बार। ये कंधी आ रही है सवा तीन, इधर नापेंगे, ये भी आ रही है दोस्तों सवा तीन से हल्की ज़्यादा है तो हम इसको इधर वाले को ज़्यादा निशान लगा लेंगे थोड़ा। तो ये निशान हो गया। अब इस निशानों को हम ऐसे करेंगे दोस्तों। ये परफेक्ट फिटिंग करने का तरीका बता रहा हूँ मैं आपको। लोग काफ़ी ज़्यादा गलतियाँ कर देते हैं, इससे क्या होगा, जो तरीका आपको बता रहा हूँ इससे आपकी गलती बिल्कुल नहीं होगी और एक परफेक्ट फिटिंग में आप इसको अच्छी तरीके से फिटिंग दे पाएंगे। अब इस साइड से दोस्तों ध्यान से देखो, आपको हल्का हल्का निशान लगाना है। जैसा भी आपका चौक हो, मार्कर हो, मतलब चौक हो, मार्कर मत लगाना, कपड़े पे निशान नहीं जाएंगे, मुंह से निकल गया। इस साइड में आपको ऐसे कटिंग कर लेना है, ठीक है। ये आपको शेप दे देनी है अंदाजे से गोलाई की, और ये हमने ऐसे इसकी कटिंग कर दी, ध्यान से देखना। अब दोस्तों ये कटिंग कर दी आपने। कटिंग करने के बाद जो है हम इसको राउंड में नाप लेते हैं। इतना हिस्सा आपका दबेगा बाजू चढ़ाने में। इसे राउंड में नापेंगे दोस्तों कितना आ रहा है, आठ इंच पे आ रहा है, तकरीबन सोलह इंच के आसपास का इसका आर्मोल हो गया। तो इतना रेडीमेड में चलता है। इसमें हम फ्रंट काट नहीं दे रहे, अगर फ्रंट काट देंगे तो इसका आर्मोल और ज़्यादा बढ़ जाएगा। तो ऐसी जगह पे दोस्तों आप रेडीमेड में कस्टमर से पूछ लेना, फ्रंट काट देने की ज़रूरत नहीं है। तो इसमें हम फ्रंट काट नहीं देंगे, इस चीज़ का ध्यान रखना, वरना इससे Alteration आ सकती है। अब इसको हम इस तरीके से ऐसे करेंगे और अब दोस्तों यहाँ पर इसको कटिंग कर लेंगे। ये देखिए दोस्तों यहाँ पे हमने इसे कटिंग कर दिया। अब कटिंग करने के बाद जो चीज़ मैं इसमें बता रहा हूँ आपको वो सबसे पहले करनी है, ठीक है। बाकी बाजू कटिंग वगैरह सब हो जाएगी। तो सबसे पहले आपको यहाँ पे क्या करना है, ये हिस्सा हम ऐसे करेंगे, मैं आपको बैक साइड से दिखा देता हूँ। इस साइड में आपको यहाँ से स्टार्ट करनी है सिलाई, ठीक है, पूरे में लगाते हुए, ठीक है। ये आपकी पूरा अच्छी तरीके से जम जाएगा। सेम आपको फ्रंट साइड भी जोड़ लेनी है। उसके बाद ये वाली साइड है, यहाँ पे इसे कटिंग करके यहाँ पे ओवरलॉक हमें पहले पहले कर लेनी है। तो ये देखिए दोस्तों मैंने यहाँ पे ना इसको अच्छी तरीके से जमा दिया और नीचे ओवरलॉक कर ली दोनों साइड, ठीक है। अब हम इसे क्या करेंगे, इसको हम यहाँ से जोड़ना स्टार्ट करेंगे, ठीक है। और जोड़ने के बाद जब यहाँ पर आएंगे ना तो इसको हम दोनों साइडों को इस तरीके से दोस्तों कर लेंगे, ठीक है। और ऐसे करने के बाद ये जो डोरी निकली थी ना हमारी, इस डोरी को हम पहले ऐसे मिलाएंगे और इसका जो ये सेंटर बनेगा, ठीक है, इसको हम इस जगह पे ऐसे रख के थोड़ा अंदर करके इसको दोस्तों इसी के साथ अटैच कर देंगे। तो ये दोनों तरफ आपको करना है, आपको ये सिलाई लगा लेनी है, तो ये वाला हिस्सा आपका पूरा रेडी हो जाएगा। लेकिन इससे पहले आपको एक काम करना होगा, यहाँ पर देख रहे हैं आप ये जो आपके सिलाई के बीच में जितने भी दाने शीशे आएंगे इन सबको आप खोल लेना, उसके बाद ही आप इस पर सिलाई अच्छे से लगा पाएंगे। तो चलिए दोस्तों ये सारी चीज़ हम कर लेते हैं। उसके बाद नीचे की साइड को हम कैसे एडजस्ट करेंगे और बाजू कैसे चढ़ाएंगे ये प्रोसेस मैं आपको बताता हूँ। तो देखिए दोस्तों मैंने जो है इसको इस तरीके से जोड़ के यहाँ पे ओवरलॉक भी कर दी है, आप यहाँ पे देख सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे मैंने लुप्पी को भी लगा दिया जोड़ के और ओवरलॉक भी कर दी। अब ये परफेक्ट हमारा हो चुका है। अब दोस्तों हमें बाजू बनानी थी, तो बाजू हमने वैसे कटिंग करी है जैसे एक नॉर्मल बाजू कटिंग करते हैं, ठीक है। इसमें जितनी चेस्ट थी उसका पांचवा भाग रख के दोस्तों हमने यहाँ पे आर्मोल का निशान लगाया। 35 चेस्ट थी, पांचवा भाग हो गया 7 इंच, और हमने यहाँ से साढ़े तीन तीन इंच के ऊपर एक निशान लगा दिया और यहाँ पे हमने इसको कटिंग कर लिया। कटिंग करने का दोस्तों यहाँ से हम इसे फोल्ड कर देंगे। अगर आप कोई लेस वगैरह लगाना चाहते हैं आप लगा सकते हैं, लेकिन इसके अंदर दोस्तों हमने आर्मोल छाटा नहीं है, क्योंकि हमने यहाँ पे आर्मोल नहीं छाटा इसलिए हमने यहाँ पर भी आर्मोल में कटिंग नहीं करना। अब हमें करना क्या दोस्तों, बस इसे ना चढ़ाते वक्त एक चीज़ का ध्यान रखना है, जब हम इसे चढ़ाएंगे तो एक बार इसे नापना जरूर है। तो ये वाले हिस्से को हम ऐसे पकड़ेंगे, ठीक है, इसको हम यहाँ पे चेक करते हैं। ये देखिए ये निशान से, ये देखिए कट पे बिल्कुल एकदम बराबर से ही आ रहा है। अब हमें क्या करना है दोस्तों, ये जो बाजू है बस यहाँ से इसको फोल्ड करना है। ये बाजू को हम ऐसे फोल्ड कर लेंगे या लेस वगैरह लगा लेना है, और इसको ऐसे फोल्ड करके ना, ऐसे फोल्ड करके दोस्तों यहाँ पे फिटिंग की एक सिलाई लगा लेंगे। तो दोनों बाजू ऐसे तैयार करके इससे दोस्तों बाजू को हम चढ़ा लेंगे, तो ये हमारा सेट हो जाएगा। फिर हम नीचे वाला हिस्सा तैयार, इसको तैयार करेंगे। तो बाजू चढ़ाने का तरीका वही है जैसा नॉर्मल कमीज़ में चढ़ाते हैं। तो ये काम हम कर लेते हैं, फिर हम जो है अपना नीचे वाला हिस्सा जोड़ने का तरीका आपको बताते हैं। तो ये देखिए दोस्तों बाजू मैंने चढ़ा लिया, अभी आपको दिखाऊंगा। अब हम यहाँ पर इस तरीके से इसको पकड़ लेंगे। जो नीचे वाला हिस्सा है ना, naira style इसी को कहते हैं, ये तैयार होता है पूरा नीचे का घेरा, हम इसको ऐसे रख लेते हैं। अब दोस्तों जितना छोटा करना है हम इसको ऊपर से कर सकते हैं। तो नीचे से पहले इसे बराबर कर लेते हैं, बिल्कुल इक्वल। ये देखिए एकदम सेट हो गया, ठीक है। अब हमें इसे बराबर करना है, ठीक है, ये सेट हो चुका। अब हमें इसे छोटा करना है ओनली 3 इंच। तो हम यहाँ से 3 इंच नापेंगे ऐसे, ठीक है, यहाँ से 3 इंच नापेंगे ऐसे, ठीक है। बाकी यहाँ पे अप डाउन है वो सब सेट हो जाएगा। इसको हम कर लेंगे दोस्तों यहाँ पे कटिंग। सेम ऐसे ही बैक वाले पल्ले को भी आपको कटिंग कर लेना है, ठीक है। और इसके चाकों को नाप लेना, बिल्कुल फ्रंट और बैक के बराबर होने चाहिए। अब दोस्तों ये सारा हिस्सा जो है आपका इस तरीके से आएगा, लेकिन एक चीज़ का आपको यहाँ पे ध्यान रखना है कि ये हिस्सा जो है यहाँ पे आपकी पहले पिनटेक्स थी, लेकिन अब यहाँ पे हमें चुन्नट डालनी है। चुन्नट कितनी डालनी है पहले ये देखो, मैं आपको दिखा देता हूँ। मैंने दोस्तों यहाँ पे ना बाजू को देखो फिनिशिंग में ऐसे चढ़ा दिया। फिनिशिंग में चढ़ाने के बाद जो है हमारी बाजू यहाँ पे रेडी हो चुकी है। अब दोस्तों यहाँ पर हम इसको ऐसे रखेंगे। अब जो मैं आपको बता रहा हूँ ध्यान से देखना, ये हिस्सा आपका जितना है उतना आपको नाप लेना है। ये हिस्सा हमारा 14 इंच था, तो 14.5 था, ये देखिए दोस्तों 14.5 आ रहा है। बस आपको क्या करना है, यहाँ से लेके यहाँ तक ये सारी चीज़ की आपको चुन्नट ऐसे ऐसे चुन्नट डालनी है बारीक बारीक, और ये हिस्सा आपका साढ़े चौदह इंच के आसपास आ जाना चाहिए, फ्रंट वाला भी और बैक वाला भी। उसके बाद इस साइड में हम ओवरलॉक कर लेंगे, जैसे कि हमने यहाँ पे ओवरलॉक किया था, ठीक है। ओवरलॉक करने का लिए एक ही सिलाई में अटैच हो जाएगा। तो दोस्तों चलिए हम इसे चुन्नट डाल लेते हैं फ्रंट और बैक में, उसके बाद हम इसे ओवरलॉक कर लेते हैं, फिर आपको ये लगाने का तरीका दिखाता हूँ। तो ये देखिए दोस्तों, यहाँ पर ये जो आपका निशान था बिल्कुल हमने इसी के बराबर दोस्तों इसको देखिए इस तरीके से सेट कर दिया, ठीक है। ये हमारा फ्रंट वाली साइड है। अब हमें इसके देखिए ऐसे रखना है और ये फ्रंट वाली साइड है, बस आपको क्या करना है, इसको हम ऐसे करेंगे, ठीक है। इसको हम आधा इंच के मार्जिन से ऐसे लेंगे, एक बराबर ऐसे रखते हुए दोस्तों यहाँ पर देखिए सही से यहाँ सिलाई लगा देंगे, ये हमारा अच्छी तरीके से जुड़ जाएगा। सेम ऐसे ही हम बैक वाले पल्ले को भी जोड़ लेंगे। देखिए बिल्कुल सिंपल है, इससे फ्रंट वाली साइड है, बस इसको आप किनारे से ऐसे मिला के रखें आधा इंच के मार्जिन से दोस्तों, इसके किनारे पे एक सिलाई पक्की लगा दें और इस तरीके से आप इसे जोड़ दें। तो ऐसे ही आप बैक पल्ला भी जोड़ लें तो ये आपका हिस्सा जुड़ जाएगा। तो ये देखिए दोस्तों, मैंने एक सिलाई से इसको लगा दिया। आपको अंदर की साइड से एक बार दिखा देता हूँ। ये देखिए कुछ इस तरीके से बस एक ही सिलाई में इसको अटैच कर दिया मैंने, ठीक है। और अटैच करने के बाद आप इसकी लुक देख सकते हो। हमने कमर इसकी आपको नाप के दिखाई थी, अब यहाँ पे आप देखिए बिल्कुल परफेक्ट फिटिंग में ये फिनिशिंग के साथ Alteration हो चुका है। ये आप देखिए फ्रंट साइड, ये आप देखिए फ्रंट साइड है, ये है बैक साइड, और इसकी लंबाई भी छोटी हो गई, बाजू वगैरह सब आपको Alteration करने का तरीका सिखाया है। अब यहाँ पे होता क्या है दोस्तों, काफ़ी जो लेडीज़ या लड़कियाँ हैं वो ज़्यादातर यहाँ पे जो कमर खुलती है ना इस साइड में, naira style यहाँ से खुलता है, तो ये इसकी नज़र आती है। तो वो क्या करते हैं कि उनको पसंद नहीं है, तो मैं आपको एक तरीका बता रहा हूँ। इस साइड से लेके आप इसको ऐसे मिला लें, जितना आपको बंद करना है बिल्कुल किनारे पे एक सिलाई लगा के ना यहाँ पे उतार दें, तो ये हिस्सा आपका बंद हो जाएगा। और बंद होने से ये हिस्सा आपका टाइट नहीं होगा, क्योंकि ये तो आपका काफ़ी ज़्यादा लूज़ है। तो आप इसे इस तरीके से कम भी कर सकते हैं। तो दोस्तों आपको ये naira kurti को Alteration करने वाली टिप्स कैसी लगी हमें ज़रूर बताना, और आप अपने सवाल जवाब ज़रूर पूछा करें, और जो आपको WhatsApp Group के बारे में बताया है दोस्तों आप उसे भी ज़रूर ज्वाइन करना। तो दोस्तों इसमें काफ़ी मेहनत लगी है, तकरीबन मैं टाइम देख के बताऊं मुझे इसे करने में डेढ़ घंटा लग गया। अब काफ़ी लोग कहते हैं इसके कितने रुपए ले, लेडीज़ अक्सर ऐसे फंस जाती हैं, वो कहती हैं कि हमने तो इसके चालीस पचास रुपये ले लिए, अस्तर भी था। दोस्तों इसकी Alteration का अगर मैं आपको बताऊँ, ये पूरा डेढ़ घंटा मेरे को Alteration करने में लगा है, क्योंकि इसकी वीडियो शुरू करी थी मैंने तकरीबन इसकी शुरू करी थी दो बजे के आसपास, साढ़े तीन बज गए हैं, तो डेढ़ दो ढाई डेढ़ घंटा मेरा लग गया। मैं इसके पूरे सूट के जो मेरी प्लेन सूट की सिलाई होती है मैं वो लूँगा, और ये चीज़ें मैं बता देता हूँ कस्टमर को पहले ही। अगर वो नहीं कहता तो उससे थोड़ा कम और कर लो, लेकिन उससे ज़्यादा कम में हमारा हिसाब नहीं बनेगा, क्योंकि इसे बहुत हल्के हाथों से किया जाता है। और Alteration करने से पहले आपको एक बार मेजरमेंट भी इसका ले लेना है, क्या ये Alteration हो भी पाएगा या नहीं हो पाएगा। कभी कभी रेडीमेड kurti इस तरीके की आती है कि आप उसे खोल देते हो और उसके बाद आप उसमें फंस जाते हो, तो ऐसे Alteration को आप इग्नोर करें, उन्हें मना कर दें, आपके लिए ज़्यादा बढ़िया रहेगा। तो दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आई तो उसे लाइक ज़रूर करना। अगर कोई घर बैठे काम सीखना चाहता है, हमारी ऑनलाइन क्लासेस ज्वाइन करना चाहता है, तो दोस्तों स्क्रीन पे दिए गए नंबर पे आप व्हाट्सएप मैसेज करके पूरी जानकारी ले सकते हो। और साथ ही दोस्तों साथ में हमारी Amina Boutique की एप्लीकेशन है जो आपको स्क्रीन पे दिखती होगी, इसे आप प्ले स्टोर से इंस्टॉल करके सारी डिटेल ले सकते हो और इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। मिलते हैं दोस्तों आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।